Public provident fund यानी PPF, ये इन्वेस्टमेंट का एक बेस्ट ऑप्शन है। एक ppf account open करके आप उसमें पाँच सौ रुपए से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक हर साल जमा कर सकते हैं, जिसमें आपको 7.1 परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा और साथ ही tax benefits मिलेंगे। PPF एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, इसलिए इसमें आपको 15 सालों के लिए इन्वेस्टमेंट करना होता है। उसके बाद भी अगर आप चाहें तो उसको जारी रख सकते हैं। PPF सेविंग का एक बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि एक तो इसमें कोई रिस्क नहीं है, दूसरे इसमें एफडी से अच्छा रिटर्न मिलता है और तीसरे इसमें tax benefits मिलते हैं। PPF में इन्वेस्ट किया गया पैसा ट्रिपल ई के अंडर आता है, मतलब कि एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट। जो पैसा आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं ना तो उस पर आपको कोई टैक्स देना होता है और जो इसमें आपको रिटर्न मिलता है उस पर भी आपको कोई टैक्स नहीं देना होता है और मैच्योरिटी पर आपको जो एक फुल अमाउंट दिया जाता है उस पर भी आपको कोई टैक्स नहीं देना होता। तो इन्हीं सभी बेनिफिट्स को देखते हुए लोग पोस्ट ऑफिस में या बैंक में ppf account open कराते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि PPF में कितना पैसा इन्वेस्ट करने पर आपको कितना रिटर्न मिलेगा, कितना फायदा होगा और साथ ही आप ऑनलाइन ppf account कैसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम PPF के कुछ हाईलाइट फीचर्स देख लेते हैं, जैसे कि आज की डेट में PPF में इन्वेस्ट किए गए पैसे पर 7.1 परसेंट का interest rate दिया जा रहा है, जो कि फुल्ली टैक्स फ्री है सेक्शन 80C के अंडर। PPF एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है जिसमें आपको 15 सालों के लिए इन्वेस्ट करना होता है। 15 साल के बाद आप 5-5 साल के ब्लॉक में इसको बढ़वा सकते हैं। अगर आप एक साल में कम से कम पाँच सौ रुपए भी जमा नहीं करते हैं तब आपसे फिफ्टी रुपीज की पेनल्टी ली जाएगी। इसमें पासबुक भी जारी की जाती है जो आपको ब्रांच से मिल जाएगी और अगर आप ऑनलाइन account open करते हैं तो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर पहुंच जाएगी। पांच साल के बाद आप फिफ्टी परसेंट पैसा निकाल सकते हैं और तीन से छह साल के बीच में आप इस पर loan भी ले सकते हैं। अब हम देखेंगे कि PPF में कितना पैसा इन्वेस्ट करने पर हमें कितना पैसा मिलेगा। ये है ppf Calculator. पहले आप चूज करेंगे डिपॉजिट अमाउंट, कि आप कितना पैसा डिपॉजिट करेंगे एक साल में। जैसे कि यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ डेढ़ लाख रुपया। इसके बाद आपको चूज करना होगा नंबर ऑफ डिपॉजिट्स, कि आप कितनी टाइम ये डिपॉजिट करेंगे। आप टोटल 12 टाइम यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं, मतलब कि हर महीने आप बारह हजार पाँच सौ रुपये डिपॉजिट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर वन टाइम डिपॉजिट करेंगे तो मैं वन चूज कर लूंगा। इसके बाद interest rate आप देख सकते हैं, कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मैच्योरिटी अमाउंट, टोटल डिपॉजिट और टोटल इंटरेस्ट आ जाएगा। जैसे कि 15 सालों में हम टोटल बाईस लाख पचास हजार रुपए डिपॉजिट करेंगे, जिसमें हमें अठारह लाख अठारह हजार दो सौ नौ रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा। तो टोटल मैच्योरिटी पर हमें चालीस लाख अड़सठ हजार दो सौ आठ रुपए दिए जाएंगे। नीचे आपको टेबल मिल जाएगी जिसमें आप देख सकते हैं कि किस ईयर में आप कितने पैसे डिपॉजिट करेंगे, उस पर आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा और टोटल आपका कितना बैलेंस हो जाएगा।
नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो मैच्योरिटी के बाद भी आप extension ले सकते हैं, जिसमें आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, विदाउट डिपॉजिट और विद डिपॉजिट। अगर आप और भी पैसे इसमें डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आप विद डिपॉजिट चूज कर लीजिए, और अगर आप इसमें कोई और पैसे डिपॉजिट नहीं करना चाहते तो आप विदाउट चूज कर लीजिए। इसके बाद कैलकुलेट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि अगर आप पाँच साल का extension लेते हैं तो आपको सत्तावन लाख बत्तीस हजार पाँच सौ पिचासी रुपए मिलेंगे, जिसमें सोलह लाख चौंसठ हजार तीन सौ सतहत्तर रुपए का इंटरेस्ट होगा। तो इस तरीके से आप इस कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर सकते हैं कि ppf में कितना पैसा डालने पर आपको टोटल कितना पैसा मिलेगा। अब बात आती है कि ppf account कैसे ओपन किया जाता है। ppf account आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीकों से ओपन कर सकते हैं। ऑफलाइन ओपन करने के लिए आपको अपनी ब्रांच में जाना होगा, वहां पर आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड और साथ में एक फॉर्म फिल करके जमा करना होगा। आपका account ओपन कर दिया जाएगा, जिसमें आपको एक पासबुक भी मिलेगी। लेकिन अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भी ओपन कर सकते हैं, जिसके लिए आप इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे। इंटरनेट बैंकिंग में अकाउंट्स पर क्लिक करेंगे, आपके सामने एक बैनर आ जाएगा ppf का। अगर आपके सामने नहीं आता है तो आप फंड ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे, आपके सामने यहाँ पर बैनर आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं public provident fund account apply online. या फिर आप यहाँ ऑफर्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ये मिल जाएगा public provident fund account. आप यहाँ अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, आपका name, customer ID, PAN card number, account number आ जाएगा। आपको यहाँ इनिशियल पे इन अमाउंट चूज करना होगा कि आप कितना अमाउंट इसमें अभी डिपॉजिट करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं डाल देता हूँ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। क्या आपको कोई नॉमिनी ऐड करना है या नहीं? अगर आपको नहीं करना है तो आप नो चूज करेंगे, लेकिन अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप यस कर दीजिए। नॉमिनी आपको ऐड करना चाहिए इन केस अगर account होल्डर की डेथ हो जाती है तो ये पैसा नॉमिनी को दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप नॉमिनी का नेम डालेंगे, उसकी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, रिलेशन चूज कर लेंगे, नॉमिनी से आपका क्या रिलेशन है, एड्रेस चूज करेंगे, स्टेट, सिटी, कंट्री और पिन कोड। इसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको ये कैप्चा फिल करके सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज आ जाएगा। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका PPF account opening form submit हो गया है और एक दिन के अंदर अंदर आपका account ओपन हो जाएगा। एक बार आपका PPF account ओपन हो जाएगा तो आप यहाँ अकाउंट्स पर क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पर सेविंग account शो हो रहा है, वैसे ही यहाँ पर ppf account भी शो होगा। जैसे यहाँ पर सेविंग account का बैलेंस शो हो रहा है, वैसे ही यहाँ पर ppf account का भी बैलेंस शो होगा, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहीं से आप अपने ppf account में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ ट्रांजैक्ट पर क्लिक करेंगे, fund transfer to own accounts, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसमें आपको देखिए यहाँ पर ppf का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर टिक करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि अभी तक हमारा ppf account ओपन नहीं हुआ है तो यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, लेकिन जैसे ppf account ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर शो होगा और यहीं से आप अपने सेविंग या करंट अकाउंट से अपने ppf account में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ऑनलाइन ppf account open करने के लिए आप नेट बैंकिंग में लॉगिन करेंगे, कंटिन्यू। नेट बैंकिंग में रिक्वेस्ट एंड इंक्वायरीज में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा न्यू ppf account, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने आपकी अकाउंट डिटेल्स आ जाएगी जिसका आप अकाउंट ओपन कर रहे हैं। अगर वो माइनर है तो आप यहाँ पर टिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप ब्रांच कोड डालेंगे जिस ब्रांच में भी आप ये ppf account open करना चाहते हैं। इसके बाद गेट ब्रांच नेम पर क्लिक करेंगे, ब्रांच का नेम आपके सामने आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप नॉमिनी की डिटेल्स डालेंगे। टोटल आप फाइव नॉमिनीज ऐड कर सकते हैं अपने ppf account में। नॉमिनी का यहाँ पर नाम डालेंगे, यहाँ पर उसकी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप परसेंटेज डालेंगे कि किसको आप कितने परसेंट का नॉमिनी बनाना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप सिर्फ एक नॉमिनी बनाएंगे तो उसको आप हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं। अगर आप दो नॉमिनीज बनाएंगे तो आप 50-50% या जितना आप चाहे उतना उनको नॉमिनी बना सकते हैं। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा। आपके सामने ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक रेफरेंस नंबर भी दे दिया गया है। आप यहाँ प्रिंट ppf ऑनलाइन एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। ppf रेफरेंस नंबर पर आप क्लिक करके इसको प्रिंट करेंगे। देखिए यहाँ पर पीडीएफ में ये प्रिंट हो गई है, इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको एक पीडीएफ मिल जाएगी, इसको आप प्रिंट करेंगे। प्रिंट करने के बाद आप यहाँ पर अपने एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाएंगे। नीचे यहाँ पर आप अमाउंट डालेंगे, कितने पैसों से आप ये ओपन करना चाहते हैं। इसके बाद नीचे आपको अपने सिग्नेचर करने हैं। इसके साथ आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड लगाकर इसको अपनी ब्रांच में जमा कर देना है। एक दिन के अंदर अंदर ही आपका ppf account open कर दिया जाएगा। एचडीएफसी बैंक में आपको कहीं भी एप्लीकेशन जमा करने की जरूरत नहीं है, उसमें आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो एक दिन में आपका अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा। जबकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपको एप्लीकेशन प्रिंट करके उसके साथ डॉक्यूमेंट्स लगाकर अपनी ब्रांच में जमा करने होंगे। इसी तरीके से जिस बैंक में भी आप ppf account open करना चाहते हैं उसकी इंटरनेट बैंकिंग से या तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या आप डायरेक्ट ब्रांच में जाकर के भी अकाउंट ओपन करा सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में भी जब आपका ppf account open हो जाएगा तो यहीं पर जैसे कि सेविंग अकाउंट शो हो रहा है, ऐसे ही यहाँ पर आपका ppf account शो होगा और उसमें कितना बैलेंस है वो भी यहाँ पर शो होगा। सो इस तरीके से आप एक ppf account open करके एक बड़ी बचत के साथ साथ ही tax benefits भी ले सकते हैं। सो आई होप कि वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं।